ओम सुरी मेड साथ हमारे सभी पयाद्रशों को वेद पंडित का नमशकार धाम हो प्रोज आप को रोज एसी ज्यानवारत तक जानकारियां और उपाय बताते हैं जिससे आप सभी लोगों को लाब मिल सकें दोस्तों हम यही चाहते हैं कि हमसे दूड़े प्रतेग दुर्शक हमेशा खुश रहें और स्वक्ष रहें हम मागडिया देवी से आप सभी के उक्तम स्वास और खुशाल दीवन के लिए प्रात्ना करते हैं दोस्तों आज हम आपको ऐसी घास के बारे में बताने जा कि दृशा को लोग कुश्च शुशां के नाम से और दाप के नाम से जानते हैं हर हमन और पूजा में इसका प्रयोग होता है की दोस्तों इसके बने आचन पर बैठकर पूजा करने से आपको बहुत जल्दी लाफ मिलने लगता हैं दोस्तों हम अपने विशय को आगे बढा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकोन का पटन अवश्य ही दबा दीजिए और वीडियो को शेर अवश्य कीजिए जिससे अधित कर्दिक लोगों को हमारी जानकारी से लाब बिल सकते हैं और पूंड जानकारी के लिए आप हमारा वीडियो पूरा और अगले दिन इसे घर ले आएं अगर ये कास आपके घर मे लग जाती है और हरी बंद हो जाती है तो ये समझिए उमा लक्ष्मी की किर्पा आपके घर पर हो गई है और आलक्ष्मी आपके घर से चली गही है दोस्तो अगर आप को इसका बांदा मिल जाता है तो यह बहुत ही उत्तम होता है इसका बांदा अगर आपको मिल जाए तो इसे घंगाजिते दो कर और सिंदूर लगा कर लाल कपड़ा बिच्छा कर अपने घर के मंदिर में रखें और धूप जलाएं और बांदे को कोता और सुप कार्य होते रहते हैं और व्यक्ति जीवन में उन्रती प्राप करता है और अपने परिवार के साथ खुशाली बड़ा जीवन प्रतित करता है दोस्तों आप कर्म करते रहें बिना कर्म के कुछ भी प्राप नहीं होता है यह आप बनी बाती समझ दीजिए लेकिन यह यह बात करते हैं कि जिस घर में कुछ का बांदा होता है मालान मालक्षमी इस ताही रूप से वास करती है और व्यक्ति को हर कारे में सफ़कता प्राम करती हैं दोस्तों इस पुकार के और ज्यानबर्दक जानकारियों के लिए आप हमारा चनल समक्ति किसमत देखते रहें ज